LMS learning management system for head of the institutions. ये वीडियो है एडमिन्स के लिए, हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशंस के लिए, प्रिंसिपल हो, हेडमास्टर हो या फर्स्ट टीचर हो, इनको लॉग ऑन करना है वेबसाइट पे। आप देख रहे होंगे DSEK L M S dot space oblique log in pages oblique log in A S P X. ये सभी के लिए है, टीचर हो, स्टूडेंट हो या एडमिन अकाउंट हो या हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन हो, ये सभी को लॉग इन करना है इसी पोर्टल पे। सभी का अकाउंट यहीं से सेटअप हो जाएगा। जो ही आप लॉग इन करेंगे इस वेबसाइट पे तो आपके सामने ये वेब ये पेज आ जाएगा, learning management system by DSEK. यहाँ पर आप लॉग इन डिटेल्स डालेंगे, यूज़र नेम और पासवर्ड, उसके बाद में साइन इन करेंगे। जो ही साइन करेंगे आप तो आप इस पेज पे आ जाएंगे। ये आप ये एडमिन अकाउंट है, हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन का अकाउंट है। यहाँ पर सबसे पहले दिखाएगा स्कूल का नाम और हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन का नाम, और राइट साइड राइट कॉर्नर में ऊपर आप देख पा रहे होंगे एडमिन। यहाँ पर आप प्रोफाइल व्यू कर सकते हो और लॉग आउट भी कर सकते हैं यहीं से। ये एडमिन अकाउंट है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि teachers यहाँ पर ऑलरेडी ऐड हुए हैं फाइव और स्टूडेंट्स। जितने भी हम teachers ऐड करेंगे या students ऐड करेंगे वो यहीं पर शो करेगा। तो सबसे पहले एक हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन हो, टीचर हो या स्टूडेंट हो, सभी को इसी वेबसाइट पर लॉगिन करना है, अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना है, तो वो अपने अपने अकाउंट में उनको अपना अपना डैशबोर्ड दिखेगा। तो अब रही बात जो हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन है या एडमिन है, उसके कुछ थोड़े काम एक्स्ट्रा है यहाँ पर। उसको स्कूल का अकाउंट सेटअप करना है, उसके लिए उसको teachers faculty ऐड करनी है और students भी ऐड करनी है। ये एडमिन अकाउंट से ही होगा। और दूसरा काम उसका है कि आप खुद से अपने वीडियो, अपना कंटेंट डाल देना। ये रहा स्कूल का डैशबोर्ड, teachers और students उनका ई कंटेंट यहाँ पर आएगा, उनका वीडियो अपलोड्स जो भी होंगे, असाइनमेंट्स होंगे वो यहाँ पर दिखाएगा, और जो उनके अपने कंटेंट्स होंगे, वीडियोस, ई कंटेंट या असाइनमेंट, वो यहाँ पर शो करेगा। और ये रहा टेबल, ये एडमिन का पैनल है। यहाँ पर जितने भी teachers या students होंगे वो यहाँ पर शो करेगा। तो सबसे पहले आप एडमिन का काम है कि स्कूल का अकाउंट सेटअप करना है। इसके लिए स्कूल में जाएंगे, Add faculty करेंगे। जो ही Add faculty पे क्लिक करेंगे तो ये पेज आएगा सामने, ऐड टीचर। ऐड टीचर पे यहाँ पर जाएंगे हम, पहले सेलेक्ट करेंगे डिस्ट्रिक्ट, जोन सेलेक्ट करेंगे, स्कूल सेलेक्ट करेंगे, फैकल्टी नेम डालना पड़ेगा, डिजिग्नेशन भी डालना पड़ेगा, मोबाइल नंबर भी डालना पड़ेगा यहाँ से, और नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट सेलेक्ट करना पड़ेगा, फैकल्टी रोल क्या है, हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन है या फैकल्टी है, और उनका पासवर्ड। उसके बाद में ऐड करेंगे तो ये वेबसाइट में ऐड हो जाएगा। उसके बाद में दूसरा काम है हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन का कि स्टूडेंट्स को ऐड करना। यहाँ पर हम जाएंगे स्कूल मैनेजमेंट में, स्कूल मैनेजमेंट में जाएंगे, यहाँ पर ये मैनेज स्टूडेंट्स का पेज खुलेगा, ऐड स्टूडेंट। यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे डिस्ट्रिक्ट, स्कूल सेलेक्ट करेंगे, class, stream name one to tenth है जनरल और उस अलेवन ट्वेल्थ का है स्ट्रीम, स्टूडेंट नेम डाल देंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, एनरोलमेंट डालेंगे, एनरोलमेंट हम डाल सकते हैं यूडाइस कोड, उसके बाद में क्लास डाल सकते हैं, उसके बाद में हम roll number, class roll number डाल सकते हैं, या हम डाल सकते हैं यूडाइस कोड और फिर एडमिशन नंबर डाल सकते हैं, उसके बाद में पासवर्ड। तो यहाँ पर ऐड स्टूडेंट करेंगे, जितने हम स्टूडेंट ऐड करेंगे तो उतने ही यहाँ पर शो करेगा। इस तरह हम टीचर ऐड कर पाएंगे अपने अकाउंट में और स्टूडेंट्स ऐड कर पाएंगे। जितने भी टीचर्स हम ऐड करेंगे वो साथ साथ में शो करेगा और जितने भी स्टूडेंट हम ऐड करेंगे वो भी यहाँ पर शो करेगा। तो इस तरह ये दोनों ये एडमिन का काम है कि स्कूल का अकाउंट सेटअप करना, बोथ teachers and students. इसके बाद में रहा कि टीचर्स कैसे अपना डेटा अपलोड कर सकते हैं, उसके लिए मैं दूसरा वीडियो दे रहा हूँ। Thanks for watching, do share and subscribe.